अस्सलाम वालेकुम। अभी हम देखते हैं operating system की Services. Operating system जो Services हमें प्रोवाइड करता है। operating system क्या होता है? operating system हमारी विंडो होती है जो कंप्यूटर को रन करती है। अब जो operating system है ये दो काम करता है मेनली। एक तो यूज़र के लिए आसानी पैदा करता है कि वो कंप्यूटर के साथ या डिवाइस के साथ इंटरेक्ट कर सके, और दूसरा जो एप्लीकेशन हम डाउनलोड करते हैं कंप्यूटर के अंदर फ्रॉम द इंटरनेट, उसको ये Services देता है कि वो जो हार्डवेयर होता है उसके साथ इंटरेक्ट कर सके। बेसिकली operating system ही हर काम करने के लिए आपको एक interface देता है। आगे इसकी कुछ Services हैं जो हमारा मेन टॉपिक है, जो हमने पढ़नी है। User interface हो गया सबसे पहले इसकी Services. अब जो user interface है ये क्या होता है? User interface होता है कि जो भी चीज़ शो करवाई जाती है कंप्यूटर की स्क्रीन पे, ठीक हो गया, जिसके साथ एक यूज़र इंटरेक्ट करता है। यूज़र किसके साथ इंटरेक्ट करता है? User interface से उस डिवाइस को इस्तेमाल करने के लिए। अब जो user interface है वो तीन किस्म का है, एक command line interface, एक बैच बेस्ड interface और एक graphical user interface. जो command line interface होता है इससे आम तौर पे जो हमारी जनरेशन है, जो 2005 के बाद की जनरेशन है, जिन्होंने यूज़ करना शुरू किया, वो इसको सही से नहीं जानते। ये बहुत मुश्किल से interface है जिसमें लाइंस और टेक्स्ट की मदद से कमांड दी जाती है। ये एक मुश्किल interface है जिसे हमने तो इंटरेक्ट नहीं किया है, एज ए थ्योरी हम पढ़ेंगे इसको और पढ़ेंगे भी नहीं, बस इतना ही। ये एक पास्ट की चीज़ थी चीज़ थी जिसको हमने देख लिया है। इसमें हम जो कमांड देते थे, इंस्ट्रक्शन देते थे कंप्यूटर को, वो लाइंस और टेक्स्ट की मदद से हो सक होती थी। और इसके साथ ही एक होता है बैच बेस्ड interface. जो बैच बेस्ड interface होता है ये भी command line interface की तरह ही होता है, लेकिन इसमें जो इंस्ट्रक्शन दी जाती थी ये एक पूरे बैच की शक्ल में थी। बैच यानी एक ग्रुप की शक्ल में इंस्ट्रक्शन दी जाती थी। Command line interface में वन बाय वन इंस्ट्रक्शन दी जाती है और साथ ही वो उस पर अमल करता है। और बैच बेस्ड interface में इकट्ठी इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं। ये थोड़ा मुश्किल होता है कि अगर कोई भी इंस्ट्रक्शन अगर एक काम ना करे तो बाकी मसला बन जाता है। और आगे graphical user interface जो होता है ये ही हम यूज़ करते हैं, इससे ही हमने इंटरेक्ट किया। आमतौर पे कंप्यूटर में ये यूज़ होता है। इसमें किस तरह यूज़ होता है? कंप्यूटर में हमारे सामने ग्राफिक्स आ रहे होते हैं, पिक्चर्स आ रही होती हैं, आइकन्स आ रहे होते हैं। उनको देख कर ही हम समझ जाते हैं कि फ़लाँ जो आइकन है उसे हमने कौन सी, फ़लाँ आइकन कौन सी फंक्शनैलिटी परफॉर्म करता है। ये बहुत ही आसानी से इसमें हम माउस यूज़ करते हैं। उसमें तो command line interface में तो हमने जस्ट कमांड्स देनी होती है, इसमें हम माउस की मदद से आइकन को सिलेक्ट करते हैं जो भी एप्लीकेशन हमने ओपन करनी होती है, ठीक होता है।
इसके अलावा हम टेक्स्ट वगैरह भी लिख सकते हैं ज़रूरत के मुताबिक, कीबोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये वही है जो हम यूज़ करते हैं विंडो टेन वगैरह, सेवन वगैरह, जो भी ये interface देती हैं हमें। आगे आता है प्रोग्राम execution. अब जो भी प्रोग्राम होते हैं हमारे कंप्यूटर में जो हम इंस्टॉल करते हैं, उनको रन करवाना बेसिकली operating system का ही काम है। उसको रैम में लोड करना, उसको फिर जब वो अपना काम मुकम्मल कर सके तो उसको फिर बंद भी करना। यानी कंप्यूटर में इंटरनेट में मेन चीज़ होती है एप्लीकेशंस है। एप्लीकेशन हम इंस्टॉल करते हैं, उनसे मुख्तलिफ़ किस्म की फंक्शनैलिटीज़ आप परफॉर्म करवाते हैं, तो ये operating system ही उन सबको डील करता है। फ़ाइल हैंडलिंग सिस्टम, इसके ये भी सर्विस operating system देता है कि जो फाइल्स होती हैं हमारे, जो ऑफलाइन फाइल्स होती हैं, उनको हम मैनेज करते हैं operating system की मदद से। ठीक हो गया। बेसिकली कंप्यूटर में सब कुछ करता operating system ही है। ठीक हो गया। अब हम Services पढ़ रहे हैं, ये सब तो पढ़ना है हमने। और जो हम नेम देते हैं फ़ाइल को फ़ाइल को स्टोर करते हैं, फाइल्स को, कुछ ऐसी फाइल्स होती हैं जिनको हमने लॉक लगाना होता है, ठीक है, वो भी ये फीचर देता है operating system. इसके अलावा operating system हमें बैकअप की भी फैसिलिटी देता है फ़ाइल्स की, कि एक्सीडेंटली अगर कोई मसला बन जाए तो हम अपनी फ़ाइल्स को रिकवर कर सकें। इसके अलावा इनपुट आउटपुट जो ऑपरेशंस होते हैं वो भी परफॉर्म करवाता है आपका operating system. Input output operation में होता है कोई चीज़ रीड करना और राइट करना। रीड करना यानी कंप्यूटर से रीड राइट में ये भी आ जाता है कि अपने कंप्यूटर से किसी एक एक्सटर्नल डिवाइस में या एक्सटर्नल स्टोरेज में आपने जो होता है डाटा को लोड करना या उधर कॉपी करना। Operating system आपके डिवाइस में जो भी communication होती है उसका भी सर्विस आपको प्रोवाइड करता है, चाहे वो communication मुख्तलिफ़ प्रोसेस के दरमियान हो या फिर मुख्तलिफ़ operating system के दरमियान, यानी मुख्तलिफ़ डिवाइसेस होती हैं, उन डिवाइसेस में किसी में कोई operating system है, किसी में कोई operating system है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक लिनक्स भी एक operating system है और विंडो भी एक operating system है। दो मुख्तलिफ़ कंप्यूटर में अगर दो operating system है तो उनके दरमियान भी communication को ये मैनेज करता है, यानी ये फ्लेक्सिबिलिटी रखता है कि दूसरों के साथ भी ये communication कर सके। इसके अलावा ये राउटिंग करता है और कनेक्शन जो है आपस में कनेक्शन बनाता है ताकि वो एक दूसरे के साथ communication कर सके। अब जो communication है operating system में, ये मेनली दो तरीक़ों से होती है। एक तरीका होता है मैसेज पासिंग का और दूसरा तरीका होता है शेयर्ड मेमोरी का। अब जो शेयर्ड मेमोरी का तरीका है ये थोड़े बड़े लेवल पे यूज़ होता है और मैसेज पासिंग का तरीका जो होता है वो छोटे लेवल पे यूज़ होता है। शेयर्ड मेमोरी में जो भी आप मैसेज सेंड करते हैं, जो भी communication करते हैं आप दूसरे डिवाइस के साथ या किसी भी दूसरे प्रोसेस के साथ, वो फौरी तौर पे होती है, यानी जो आपका मैसेज होता है वो डिलीवर फौरी तौर पे हो जाता है। लेकिन जो मैसेज पासिंग होती है, मैसेज पासिंग का मेथड है ये थोड़ा सा स्लो है, इसमें लेट फौरी डिलीवर नहीं होता आपका मैसेज। आगे operating system की सर्विस ये भी दिया कि रिसोर्स रिसोर्स एलोकेट करता है मुख्तलिफ प्रोसेस को। मुख्तलिफ प्रोसेस को जो जो चीज़ें चाहिए होती हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल एक आप म्यूज़िक एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, उसको जो जो रिसोर्सेज चाहिए होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल उसको स्टोरेज चाहिए या उसको इनपुट आउटपुट डिवाइस की ज़रूरत है कि वो अपनी अपनी फंक्शनैलिटी परफॉर्म करवा सके, तो ये रिसोर्स एलोकेट करता है मुख्तलिफ प्रोसेस को। अजान होने लग पड़ी थी, एक अजान सुन लिया, अब आगे ये कंप्लीट करके मस्जिद की तरफ जाते हैं इंशाअल्लाह। आगे आता है एरर detection. Operating system में प्रोग्राम को रन करते हुए मुख्तलिफ़ किस्म के एरर्स आ जाते हैं, तो उन एरर को ये डिटेक्ट भी करता है और उनके ख़िलाफ़ एक इफ़ेक्टिव एक्शन भी लेता है, ठीक हो गया, ताकि वो एप्लीकेशन या जो भी प्रोसेस है वो स्मूथली काम कर सके। अब operating system ये भी सर्विस प्रोवाइड करता है कि आप अपने अपनी डिवाइस जो होती है उसका हिसाब किताब रख सकें कि किस यूज़र ने, अगर बहुत सारे यूज़र यूज़ कर रहे हैं डिवाइस को, तो उनका एक हिसाब रख सके कि फ़लाँ जो आईडी है उसने कितना यूज़ किया और कौन कौन से प्रोसेस को यूज़ किया, कौन कौन सी फंक्शनैलिटीज़ उसने परफॉर्म करवाई इस डिवाइस से। सिंपली ये यही है कि ये यूज़र रखता है, रिकॉर्ड रखता है, स्क्रीन टाइम हो गया कितना हो गया। आपकी आपके एंड्रॉयड मोबाइल भी जो है वो आपको एक accounting ही एक किस्म की देते हैं कि वो आपको बताते हैं कि आपने कितनी देर मोबाइल यूज़ किया, क्या क्या फंक्शन किया। ये एक accounting होती है जो कि operating system परफॉर्म करवाता है। लास्ट सर्विस जो हम पढ़ रहे हैं operating system की वो है protection एंड security. जो भी प्रोसेस होता है वो एक सिक्योर मैनर में हो, ये फैसिलिटी देता है operating system आपको। इसके अलावा security में आपकी लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांगता है operating system, ताकि कोई ਐਵੇਂ ही बंदा जिसको ज़रूरत नहीं है या फिर कोई गैर ज़रूरी इस्तेमाल ना कर सके इसका या गलत इस्तेमाल ना कर सके आपकी जो डिवाइस है, आपका जो डाटा है उसमें protection एंड security की फैसिलिटी भी ये देता है। आपसे पासवर्ड मांगेगा, आपकी एक आईडी अलग से बना देगा, ठीक हो गया, जिसको सिर्फ आप ही एक्सेस कर सकते हैं थ्रू योर आइडेंटिफिकेशन। ओके, ये थी operating system की सर्विसेज। इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।